दोनों में से आर आर कांस्टेंट, ये हो जाएगा फोर प्लस एफ। देखना पड़ता है भाई, पता चला मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ फिर हो ही नहीं रहा है, ऐसे हुआ है बहुत बार। ये पिस्टन है हमारा, यहां से मैं हीट दे रहा हूं, तो इसके अंदर जितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं। इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम specific heat of monoatomic gases, polyatomic gases and diatomic gases इसका देखने वाले हैं। बट इसको फाइंड करने के लिए आपको दो चीजें पता रहना चाहिए। पहले एवरेज एनर्जी पर एटम, दूसरा टोटल इंटरनल एनर्जी पर मोल, और एक चीज और गाइस जिसको बोलते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम। ये चीजें आपको पता है तो भाई आपकी बल्ले बल्ले आप आराम से, से specific heat monoatomic, diatomic, polyatomic का आराम से फाइंड कर लोगे। और बिल्कुल टेंशन मत लो, आपके प्रदीप सर आपको एक एक चीजें बताएंगे जिससे सब चीजें क्लियर हो जाएगी। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार एंड सपोर्ट हमें भी दिखाओ। और गाइस आप सभी को पता है आपका सिलेबस सही टाइम पे कंप्लीट करवाने के लिए पार्ट टू का जितना भी सब्जेक्ट है, जितना भी सिलेबस है, हमारे एक दूसरे चैनल पे भी आ रहा है जिसका नाम है प्रदीप गिरी इलेवन ट्वेल्थ अकेडमी, तो उसको भी सब्सक्राइब करो। देखो आपका सिलेबस सही टाइम पे कंप्लीट करवाने के लिए हम कितना ज्यादा एक्स्ट्रा हार्डवर्क कर रहे हैं, तो भाई आपके साइड से भी रिटर्न में प्यार दिखना चाहिए। तो चलो बात करते हैं, फटाफट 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 सॉल्व करते हैं। मोनोएटॉमिक गैसेस, देखो भाई मोनोएटॉमिक गैसेस का एवरेज एनर्जी पर एटम, अगर पर एटम की एनर्जी की बात करूं तो उसकी वैल्यू होती है E इक्वल टू, बस एवरेज एनर्जी की मैं बात करूं तो होता है one by two half KBT, okay. But यहां हम बात करें कि अगर मोनोएटॉमिक गैसेस की बात कर रहे हैं तो एनर्जी के साथ उसके डिग्री ऑफ फ्रीडम को भी मल्टीप्लाई करना है। अगर किसी को डिग्री ऑफ फ्रीडम नहीं आता तो प्लीज कमेंट करना, उसके लिए हम एक सेपरेट वीडियो बना देंगे जिससे आपको चीजें क्लियर हो जाएगी। बट यहां मैं डायरेक्ट बताता हूं। तो मोनोएटॉमिक गैसेस का जो डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है वो होता है थ्री। कितना होता है? थ्री। तो थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा इसका टोटल, इसका एनर्जी पर एटम थ्री बाय टू के बी टी, ओके। ये देखो, तो यहां हम लिख देंगे E equal to three by two K B T. जितना डिग्री ऑफ फ्रीडम है उसको क्या करना है, उसके एनर्जी से मल्टीप्लाई करना है, आपको वैल्यू मिल जाएगी एनर्जी पर एटम की। इसके बाद guys total internal energy per mole, अगर per mole total energy, energy find करना तो बस क्या करना है पता है, बस ये थ्री बाय टू के बी टी हमने लिख दिया, इनटू एवोगाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दो। एवोगाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो एनर्जी पर मोल आपको आराम से मिल जाएगा। बस एनर्जी पर मोल फाइंड करने के लिए आपको क्या करना पड़ा, पड़ेगा, एवोगाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई। तो हम इसको हटा देते हैं, अब चलते हैं आगे। हाँ, अब गाइस हमें स्पेसिफिक हीट फाइंड करना है, तो सबसे पहले हम फाइंड करेंगे specific heat, molar specific heat at a constant volume, molar specific heat at a constant volume. ये सभी चीजें मैंने इसके पहले वाले वीडियो में बताया था, तो प्लीज वो वीडियो जाके देखोगे तो ये चीजें बहुत अच्छे समझ में आएगी। Molar specific heat at a constant volume, okay, आपको याद होगा जिसका मैंने बताया था क्या था, डीक्यू अपॉन डीटी, ऐसा था ना, याद होगा। डीक्यू और इक्वल टू क्या था, डी था। तो इस डीयू के जगह पे मैं क्या लिख सकता हूं, इस डीयू के जगह पे मतलब जितनी भी आपने देखा हो, मैंने वहां बताया था कि एक कंटेनर है जिसके अंदर से हम नीचे से हीट दे रहे हैं, तो जितना जो जितना हीट दे रहे हैं एट ए कांस्टेंट वॉल्यूम पे, कांस्टेंट वॉल्यूम पे यहां करके चलो फिर से बता देता हूं, ये पिस्टन है हमारा, यहां से मैं हीट दे रहा हूं, तो इसके अंदर जितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है वो ये जो हीट है वो इंटरनल एनर्जी के लिए यूज हो रहा है, ना कि ये ये पिस्टन एक्सपांड नहीं हो रहा है। एक्सपांड नहीं हो रहा है तो इसका वॉल्यूम क्या है, ये जो अंदर गैसेस है इसका वॉल्यूम क्या है, कांस्टेंट है, चेंज नहीं हो रहा है। तो जितना हीट है वो किस लिए यूज हो रहा है, इंटरनल एनर्जी के लिए, इसलिए dQ equal to dE था। तो यहाँ तो फॉर्मूला क्या था, dQ upon dt, dQ upon dt होता, पर dQ की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, dE भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, लिख सकते हैं भाई, बताया प्रदीप सर ने भी। और इसके पहले का वीडियो बहुत अच्छे से देख लो, उसके अंदर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया मैंने। अब इसके बाद guys molar specific heat at constant volume, E की वैल्यू, ई की वैल्यू ऑलरेडी आपको दिख रही होगी, कहां दिख रही है ये देखो, three by two K B T N A. Okay, अब थोड़ा इसको और हम ऊपर करते हैं। इसके साथ ही गाइस आप देखो थ्री बाई टू कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, ये केबी भी बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, एनए भी बोल्टमैन एंड एनए भी एवोगाड्रो नंबर है, मतलब वो कांस्टेंट है। अब टी बचा, ये देखो dt अपॉन dt, ये देखो dt अपॉन dt कैंसिल हो गया और बचा हमारे पास वन। तो हमारा molar specific heat at constant volume क्या आ गया, ये वाली वैल्यू क्या आया, three by two K B into N A. Clear. अब दूसरा, अब दूसरा करेंगे इसी लाइन में। अब molar specific heat at a constant constant pressure, फिर से सीवी इक्वल टू, फिर से गाइस ये dQ है, ये DE है, तो यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ हमारा DE आ जाएगा अपॉन, नहीं नहीं ये ये गलत हो जाएगा भाई, इसका थोड़ी सेम होता है। इसके लिए हमें आ, हमें मेयर्स रिलेशन यूज करना पड़ेगा, CB minus CV equal to R. अब CP minus CV equal to R, क्योंकि हमें at a constant pressure, at a constant volume, specific heat at a constant volume हमने फाइंड किया, तो molar specific heat at constant pressure भी हमें फाइंड करना है। तो कैसे फाइंड करेंगे, by using Mayer's relation. Mayer relation मैंने आपको बताया था। अब इसकी वैल्यू पुट करो, three by two K B into N A equal to R. अब गाइस यहाँ यही मैं लिख देना चाहता हूँ, चलो यहाँ ही लिख देता हूँ, थ्री बाई टू, ये किसका वैल्यू था, ये आप सभी को पता है, universal gas constant K B into N A के जगह पे हम डायरेक्ट आर लिख सकते हैं क्योंकि इसकी वैल्यू होती है। ऑलरेडी हमने स्टार्टिंग के चैप्टर पहले या दूसरे लेक्चर में मैंने आपको बताया था, अगर नहीं देखा तो प्लीज जाके देखो। तो molar specific heat at constant pressure three by two, इसके जगह पे क्या आ जाएगा, आर इक्वल टू आर. अब ये उस साइड आएगा, ये माइनस इक्वल को साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो गया three by two आर, तो ये कितना हो गया molar specific heat at constant pressure. देखो टू वन जा टू थ्री कितना five, five by two R. तो भाई ये दूसरा भी अपने को मिल गया, मिल गया। अब इसके साथ ही गाइस इसके अंदर एक चीज और हम फाइंड करेंगे। हमने क्या फाइंड किया, molar specific heat at constant volume, molar specific heat at constant pressure, और इसके साथ यहाँ गैमा भी फाइंड करेंगे। गैमा कैसे फाइंड करेंगे, ये देखो gamma equal to CP upon CV, दोनों को डिवाइड करो तो सीपी की वैल्यू कितनी है, five by two upon three by two, यहाँ आर भी है यहाँ भी आर है, वैसे आर आर ये कैंसिल हो जाएगा, टू टू कैंसिल हो जाएगा, और गैमा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सीपी अपॉन सीवी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी हमारा फाइव बाय थ्री। ये सभी हमें न्यूमेरिकल्स में यूज होने वाला है। मोनोएटॉमिक के लिए गैमा की वैल्यू कितनी है, फाइव बाय थ्री। तो भाई हमने फाइंड कर लिया specific heat, CV and CP दोनों फाइंड कर लिया और गैमा भी फाइंड कर लिया, जो जनरली हमें न्यूमेरिकल्स के लिए यूज हो गया। अब मोनोएटॉमिक का हो गया, अब हम देखने वाले हैं, अरे नहीं यार मैंने तो लिखा था, अब हम देखने वाले हैं डायटोमिक गैसेस का। डायटोमिक गैसेस का पहले बता दे रहा हूं, इसके दो पार्ट है, एक रिजिड एक नॉन रिजिड। तो जो रिजिड है यहां लिख देते हैं हम, जो रिजिड है उसका डिग्री ऑफ फ्रीडम फाइव होता है, और जो नॉन रिजिड है ओके उसका डिग्री ऑफ फ्रीडम सेवन होता है। ओके, अगर आपको चाहिए कि सर एक स्पेस इस पे स्पेशल वीडियो बना दो तो आपको क्लियर करके मैं बता दूंगा, समझ में आया कि इस पे एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, तो प्लीज कमेंट जरूर करना, क्योंकि इसमें इसी में बताने में ना सब कंफ्यूज हो जाओगे आप। तो चलो फटाफट डायटोमिक गैसेस, डायटोमिक गैसेस। अब इसके अंदर देखो फिर से, अब मैं डायरेक्ट ही लिखूंगा, ये जो इंटरनल एनर्जी है ना, अब यहां से मैं स्टार्ट करूंगा डायरेक्ट। देखो यहां से कहां गया, हाँ यहां से total internal energy per mole direct यहां से स्टार्ट करूंगा, क्योंकि अब आपको पता चल गया है। चलो लिख ही देता हूं। Energy, average energy per atom कितना था, चलो हम लिखते हैं। देखो फॉर्मूला क्या था, वन बाय टू केबीटी होता है, केबीटी होता है। बट हमें क्या करना है कि एवरेज एनर्जी अगर हमें डायटोमिक गैसेस का फाइंड करना है तो हम किसके लिए कर रहे हैं अभी, रिजिड के लिए, हाँ रिजिड के लिए। तो अगर हमें, अगर हमें हमें क्या फाइंड करना है, पर एटम की एवरेज एनर्जी फाइंड करनी है डायटोमिक का, तो हमें इसके डिग्री ऑफ फ्रीडम से भी क्या करना है, मल्टीप्लाई। तो यहाँ जब फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव बाय टू, क्लियर। अब हमें क्या दूसरा ये वाला इंटरनल एनर्जी पर मोल, ये टोटल इंटरनल एनर्जी पर मोल ये फाइंड करना है, तो हमें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एवोगाड्रो नंबर से। किससे, एवोगाड्रो नंबर से। तो five by two KBT into Avogadro number, clear. ये अब आपको डायरेक्ट लिखने आना चाहिए, फटाफट फटाफट लिखने आना चाहिए भाई, फटाफट।
ओके, अब इसको मैं हटा दूंगा, आपको बस याद हो जाना चाहिए। अब इसके बाद गाइस सेम चीज हम सबसे पहले फाइंड करेंगे सीवी। अब डायरेक्ट लिखूंगा, अब D Q upon D T नहीं लिखूंगा, डायरेक्ट डी लिख देता हूँ, क्योंकि आप सभी को पता है कि D Q upon D T होता है, पर सर ने डी क्यू लिखा, ये मैंने क्लियर कर दिया, क्योंकि at a constant volume, at a constant volume पे पूरी एनर्जी, पूरी एनर्जी किसके लिए यूज होती है, इंटरनल एनर्जी के लिए, इसलिए ये वाला, ये हम इस डी क्यू के जगह डी लिखते हैं। अब भाई D by D T, E की वैल्यू कितना है देखो, five by two K B T into, into देखना पड़ता है भाई, पता चला मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ फिर हो ही नहीं रहा है, ऐसे हुआ है बहुत बार। तो अब ये फाइव बाई टू कॉन्स्टेंट है, बाहर आ जाएगा, के बी भी बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, एन ए एवोगाड्रो नंबर है, ये भी बाहर आ जाएगा, but T D T upon D T cancel हो जाएगा, देखो D T upon D T cancel हो जाएगा और हमारा बचेगा molar specific heat at constant volume की value for diatomic rigid body. Okay, अब ये हो गया। अब हम फाइंड करेंगे दूसरा, किसके लिए फाइंड करेंगे, सीपी के लिए। पर सीपी के लिए फाइंड करने के लिए हम किसका यूज करेंगे, मेयर रिलेशन। क्या था Mayer relation, CP minus CV equal to R. हाँ, यहाँ मैंने फिर से इसको चेंज कर देता हूँ, यहाँ फाइव बाई टू, और ये किसकी वैल्यू है, आर की वैल्यू, यही मैं कर देता हूँ। फिर सीपी, अब डायरेक्ट ही लिखता हूँ, सीवी की वैल्यू कितनी है, अब तो आपको पता चल गया ना, five by two R equal R, तो ये कितना हो जाएगा, minus five by two equal के साइड आएगा तो प्लस हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ओके, तो ये कितना हो गया, टू टू जा फोर, फोर, अरे सॉरी टू, टू और five, five six seven, seven, two to जा फोर, कहाँ टू है, टू टू जा फोर हो रहा है। ये हो गया हमारा molar specific heat at a constant pressure, दोनों निकल गया, सीपी भी निकल गया, सीपी भी निकल गया। अब मेरे दोस्त गैमा फाइंड करना है, गैमा फाइंड करना है, जो क्या होता है सीपी अपॉन सीवी। तो सीपी कितना है, सेवन बाय टू आर, और सीवी कितना है, five by two upon R. R R cancel, two two cancel, gamma की वैल्यू कितनी आ गई, मैं डायरेक्ट ही लिखूंगा, नहीं चलो लिख देता हूँ, तो बोलोगे आप, हो गया। तो डायटोमिक फॉर रिजिड बॉडी कितनी वैल्यू है, seven by five, seven by five. Okay, ये दिमाग में रखना, फिट रखना। अब चलते हैं गाइस डायटोमिक के लिए, नॉन रिजिड बॉडी के लिए हम फाइंड करेंगे, इसके लिए non rigid, okay, non rigid body के लिए, नॉन रिजिड बॉडी के लिए मैंने आप सभी को बताया डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना है, degree of freedom seven, okay, degree of freedom DOF कितना होता है, सेवन होता है। तो सेम Average inter average energy per atom, energy per atom. सबसे पहले एनर्जी हम लिखते हैं, कितना होगा one by two K B T, K B T, okay. अब डिग्री ऑफ फ्रीडम से मल्टीप्लाई करना है। यहाँ डिग्री ऑफ फ्रीडम किसकी बात चल रही है, यहाँ बात चल रही है डायटोमिक पर नॉन रिजिड बॉडी, तो इसीलिए हमें यहाँ सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, तो सेवन वन जा सेवन, ये निकल गया। Okay, average energy per atom ये निकल गया। फिर हम पर मोल का फाइंड करेंगे। पर मोल का फाइंड करने के लिए बस क्या करने का, seven by two K B T into Avogadro number से मल्टीप्लाई। क्लियर। अब ये तो आपको डायरेक्ट लिखने आना चाहिए यार, direct direct by direct. Okay, तो सबसे पहले हम सीवी फाइंड करेंगे। क्या है सीवी का फॉर्मूला, सेम टू सेम वैसा ही मैं डायरेक्ट लिखूंगा, फिर से बता रहा नहीं, अच्छा लिख दिया। या actual D Q upon D T आता पर मैंने डी लिखा है, क्यों लिखा उसका मैं आंसर दे चुका हूँ। तो D by D T, D की वैल्यू कितनी है seven by two K B T into N of A. अब देखो भाई सेवन बाई टू कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, के बी भी बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, एन ए भी कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, D T upon D T cancel और हमारा सीवी की वैल्यू आ जाएगी। आपकी पता प्रैक्टिस, फिर से मैं ये डायरेक्ट यहाँ लिख देता हूँ, आपकी सॉल्व करते करते इतनी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी ना तो ये आपको सभी चीजें, बहुत सारी चीजें डायरेक्ट याद हो जाएगी। तो ये हो जाएगा आर, तो ये हमारा मिल गया इसकी वैल्यू। बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, ये Avogadro number, universal gas constant होता है, तो हमने रख दिया। अब सीवी में मिल, मिल गया, अब हमें सीपी फाइंड करना है, तो हम यहाँ यूज करेंगे मेयर्स रिलेशन। कौन सा रिलेशन, मेयर रिलेशन। तो CP, CP minus molar specific heat at constant pressure minus seven by two R equal R. क्या बात है, ये वहां जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, तो टू सेवन, सेवन में टू प्लस करो सेवन एट नाइन, तो ये देखो ना ये इससे, तो nine upon two R. Clear, समझ में आया ना? ये प्लस तो आता होगा, टू वन ज़ा टू, क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं, टू वन ज़ा two, seven eight nine upon two. नहीं तो बहुत लोग को ये भी आने में प्रॉब्लम होता है भाई। गैमा क्या होगा, सीपी अपॉन सीवी। सीपी की वैल्यू कितनी है नाइन बाई टू आर, और सीवी की वैल्यू कितनी है सेवन बाई टू आर। तो two two cancel, R R cancel, तो गैमा की वैल्यू कितनी आ गई, और डायटोमिक रिजिड बॉडी के लिए कितना आ गया nine by nine by seven. क्या बात है, nine by seven, nine by seven है, हाँ समझ में आया। तो ये हो गया हमारा नॉन रिजिड बॉडी के लिए, diatomic for non rigid body.
सो भाई हम बात करते हैं पॉलीएटॉमिक गैसेस की। तो पॉलीएटॉमिक गैसेस का सबसे पहले आपको डिग्री ऑफ फ्रीडम पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए? Degree of freedom. तो डिग्री ऑफ फ्रीडम अगर मैं बात करूं, 3 ट्रांसलेशन, 3 रोटेशनल एंड then इसके बाद वाइब्रेशनल 2F, तो टोटल हो गया 3 3 6 plus 3 translation, 3 rotational and 2F vibrational, तो टोटल कितना हो गया 6 प्लस 2F। ये हो गया इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम, किसका? पॉलीएटॉमिक गैसेस का। तो पर एटम अगर मैं निकालता हूं एनर्जी तो इसकी कितनी हो जाएगी? आ, पहले सबसे पहले मैं लिखता हूं फॉर्मूला एनर्जी का, हाफ इंटू केबीटी। फिर इसके ऊपर गाइस हमें क्या लिखना पड़ता है, हमें डायटोमिक पॉलीएटॉमिक गैसेस का लिखना है, एनर्जी फाइंड करना है, तो मुझे इसके डिग्री ऑफ फ्रीडम से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये कितना आ जाएगा, 6 प्लस 2F। अब गाइस इसको थोड़ा और, और हम सॉल्व कर सकते हैं। अब दोनों में से देखो 2 कॉमन आ जाएगा, 2 कॉमन आ गया तो अंदर कितना बचा, 2 3 जा 6 प्लस या F upon 2, 2 2 cancel, और क्या बचा हमारा, 2 2 कैंसल, हमारा बचा 3 plus F K B T energy. Okay, energy per atom. अब टोटल जो एवरेज एनर्जी पर एटम ये हमने निकाल दिया। अब एनर्जी फॉर फोल फॉर मोल कैसे निकालेंगे? बस गाइज आप सभी को मैंने बताया था कि हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। कितना मल्टीप्लाई करना है? एवोगाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करना है। एवोगाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, internal energy पर for for mole, internal energy for mole हमें मिल जाएगा। बस किससे मल्टीप्लाई करना है, एवोगाड्रो नंबर से। फिर इसके बाद अब एक एक करके फाइंड करते हैं हम लोग। थोड़ा हम चलो जाने दो, यहीं कर लेते हैं। बस ये याद रखो, ये याद रखोगे सब चीजें बहुत सिंपल है। तो सबसे पहले हम फाइंड करते हैं सीवी। सीवी कितना क्या है फॉर्मूला, मैंने बताया था अभी, अब डायरेक्ट लिखूंगा D upon D T, D by D T. E की वैल्यू कितनी है, ई की वैल्यू इतनी है, 3 plus F F K B T into N A. Okay, तो भाई यहां देखो 3 प्लस एफ बाहर आ जाएगा, बाहर आ जाएगा, के बी भी बाहर आ जाएगा, एन ए भी बाहर आ जाएगा, बस टी क्या हो जाएगा, D T upon D T cancel, और हमारा ये हो गया सीवी की value. Okay, molar specific heat at a constant volume की वैल्यू ये हो गया। एंड then इसके बाद गाइस हम फाइंड करेंगे सीपी। सीवी फाइंड करने के लिए हमें लेना पड़ेगा, क्या लेना पड़ेगा, Mayer's relation, CP minus CV equal to R. अब सीपी, सीवी की वैल्यू कितनी है, सीवी की वैल्यू ये देखो इतनी है, 3 प्लस एफ, एफ हाँ, इसके जगह पे आर डायरेक्ट, ये मैं बार बार लिखना भूल जा रहा हूँ, आपको क्या लिखना है डायरेक्ट, ये एफ होगा, ये हमारा के बी इंटू एन ए, ये हमारा क्या है यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। तो डायरेक्ट ही सीबी थ्री प्लस एफ आर लिख दिया इक्वल आर। अब गाइस ये माइनस इक्वल क्यों साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब तो आगे इतना कैलकुलेशन हो गया, अब तो आना चाहिए मेरे दोस्त। प्लस ये कितना हो जाएगा, थ्री प्लस एफ आर। अब क्या हो जाएगा, अगर मैं ब्रैकेट ओपन करूं, चलो वैसे तो इतना इतना ज्यादा ऐसे करके ट्वेल्थ में नहीं दिखाते, फिर भी मैं आपको दिखाऊंगा। Three R plus F R, okay, ये आर हमने अंदर ब्रैकेट ओपन करके मल्टीप्लाई किया। अब ये कितना हो जाएगा, थ्री आर इंटू आर कितना हो जाएगा, four R plus F R. अब हम क्या करेंगे, सीपी। अब देखो दोनों में से आर आर कांस्टेंट, दोनों में से आर आर कांस्टेंट, ये हो जाएगा फोर प्लस एफ और बाहर आर। ये हो गया हमारा सीपी की value, molar specific heat at constant pressure. अब भाई हमें फाइंड करना है गैमा की वैल्यू। गैमा की वैल्यू क्या था, सीपी अपॉन सीवी। तो सीपी की वैल्यू कितनी होगी, four plus F upon R R, और सीवी की वैल्यू कितना है, सीवी, हाँ ये थ्री प्लस एफ आर। अब आर आर कैंसल और gamma, gamma CP upon CV कितना हो जाएगा, four plus F upon three plus F. Okay, ये हो गया हमारा गैमा की वैल्यू। तो भाई यहाँ हमने पॉलीएटॉमिक गैसेस, डायटोमिक गैसेस का rigid on non rigid, then इसके मोनोएटॉमिक, सबका हमने स्पेसिफिक हीट फाइंड कर लिया। और मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया। इसमें एक ही चीज है, डिग्री ऑफ फ्रीडम याद रखो। पहले वाले का थ्री है, देन डायटोमिक का, डायटोमिक का जो दो पार्ट है, रिजिड के लिए फाइव, नॉन रिजिड के लिए, नॉन रिजिड के लिए सेवन, देन पॉलीएटॉमिक के लिए सिक्स प्लस टू एफ। फिर दोनों में से निकाल के आगे हम सॉल्व करते हैं, जिसको हम सिंपली, सिंप्लीफाई करके थ्री प्लस एफ लेते हैं। तो भाई यहाँ पूरा का पूरा हमने फाइंड कर लिया। जितना हो सके वीडियो को शेयर करो, लोगों तक पहुंचाओ, लोगों तक बताओ। और यहाँ भाई अपना ना, आप सभी को पता है गैसेस वाला पार्ट खत्म होता है, अब इसके बाद वाला जो पार्ट है वो रेडिएशन वाला पार्ट है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।